तो भाई प्रोजक्टर की दुनिया का बाशा अपने पास आगया है और बाशा इसलिए क्योंकि यह जो फीचर अपने को डिलिवर कर रहा है ना इस प्राइस रेंज में आज के तारिक में कोई और प्रोजक्टर अपने को देगी नहीं सकता मैंने इसकंदर यहां पर हाई कोलिटी पी मूवी देखी, गेमिंग भी मैंने सकंदर करके देखी और भाई पर क्यांवी देखर हो वीडियो देखर हो यह गेमिंग ही कर रहा है तो भाई वो क्यूटी आपने को बहुत ही शार्प और मिलती है प्रोजेक्टर का सबसे मेन पाल्ड उसका लेंप होता है और लेंप जितना जदा यहां भी बेटर होगा जितनी उसमें अपने को मिलेगी उतनी अच्छी कोलेटी भी अपने को भीसली मिलेगी तो जब आप इस प्रोजेक्टर को ओडर करोगे ना तो इस टाइप का आपको यहां पर बॉक्स मिलेगा यह एक HD Multimedia Projector है जो स्मार्ट फीचर के साथ आ रहा है और डबे में से सबसे पहले अपने को चम चम आता अपना यहां पर प्रोजेक्टर मिलेगा और इसकी बिल्ड कोलेटी भाई सोलिड है और लुक तो भाई पूछोई मत मेरे तो इसका दिवान हो गया बहुत ही modern और futuristic design के साथ या रहा है और इस प्रोजेक्टर का जो यह वाला पार्ट ना इसको slide करके ही यह यहां पर चालू होता भाई आप button से चालू कर लो remote से चालू कर लो यह चालू नहीं होगा जब तक आप इस वाला पार्ट को यहां पर left में swipe नहीं करता है इसके लोग box में सबने कोई के power cable मिल जाएगी जिसकी लेंध भी अच्छी कासी लंबी है एकी rebound control मिल जाएगा जिसमें basic से navigation button है इसके लोग box में सबने कोई KB की cable भी मिलेगी और इसके लोग जो AV का cable अपने को मिल रहे है ना भाई वो input को support करती है मदलब इसके थूरू आपन setup box को या Android box आते है ना उसको इसमें connect कर कि उसका output भी ले सकते है तो आगर आपके घर में टाटा इसका है वीडियो कौन ये डिश्टी भी आप यूज़ कर रहो तो उसको इसके अंदर चला भी सकते हो और फेमिली के साथ enjoy भी कर सकते हो लाइब टीवी चैनल भी इसमें चलते है setup box के थूरू और हाँ यार मैंने इसके अंदर फाइल टीवी श्टीक को भी यहाँ पर connect कर रहा था क्योंकि gaming में ने obviously फाइल टीवी के अंदर ही करी थी और फाइल टीवी को connect करने के बाद जो मेरे expense रहना वो तो यहाँ पर totally change हो गया था तो मैं तो यह recommend करूँआ कि अगर आप इस projector को खरीटे हो तो फाइल टीवी भी साथ में खरीदी ले ना फूर तो यार आपके मज़े ही मज़े इसके लवा box में से अपने को clean एक fiber का एक cloth मिलेगा और भाई यह जो cloth अपने को मिल रहा है ना lens को clean करने का यह बड़े बड़े जो 25-30,000 के projector आते है ना उनके अंदर भी नहीं मिलता उसके लवा इसके अंदर अपने कोई HDMI port मिल जाएगा इसके लवा अपने कोई code jack मिल जाएगा अगर आपको home theater को connect करना होना इसमें जो की करना ही पड़ेगा भाई इसके अंदर वैसे speaker तो अपने को मिल रहे है लेकिन उनकी speaker की quality यहाँ पर decent है ना तो ज़्यादा loud है ना ज़्यादा बेकार है अगर अकिले में आप इस projector को use कर रहे हो सही चीज़ देखने के लिए तो अब इसके speaker आपको काम आ जाएगा लेकिन family के साथ अगर आप इस projector को use करोगे या भी कोई बड़ी movie देखोगे ना तो home theater को आपको यहाँ पर connect करना ही पड़ेगा इसके लोग आपने को यहाँ पर 38 से का एक पोड मिल जाएगा setup आप करने के लिए और दो USB के पोड मिलेंगे तो पेंड्राइब के थुरू आप मूवी शो म्यूजिक और घर के जो भी एल्मम या फोटोस होते ना वो भी आपन इसके अंदर देख सकते है तो अगर आपके पास इंट्रेनेट नहीं है तो पेंड्राइब के थुरू आप मूवी को डाउलड करके इसमें देख भी सकते हो या तुम्हें सच सच बताओ ना तो इस प्रोजेक्टर का एक पार्ट मुझे बहुत दासू लगा यह अवला जो अपने को पार्ट मिल रहा है ना यह एक मैं इनको ना गेर नहीं बोलते हैं इनको कुछ और बोलते हैं पर वह नाम अभी मुझे याद नहीं रहा लेकिन इसके थूरू अपन इसकी प्रोजेक्शन साइच के फोकस को यहाँ पर एडजेस्स कर सकते हैं अब मैं आपको बेले भी बताया था किस प्रोजेक्टर के अंदर अपने को 4000 लूमेंस के यहाँ पर ब्लैटर्स मिलती है तो इसका प्रोजेक्शन का साइच है न भाई वो यहाँ पर 140 सिंचे तक एक्स्टेंड हो जाता है तो आप इसको मिनिमाम 40 सिंच और मेक्जिमाम 140 सिंच तक इसको यूज कर सकते हो मेरे पास यहाँ पर वाइट दिव पर काम करता है तो अवरल जो प्रोजेक्शन की क्वालिटी अती ना वो किलेर होती है इसके छोटे-छोटे टेक्ष्ट अपन किलेर पढ़ सकते और अपने को किलेर टी भी आप अच्छी मिलेगी यह चीज ना देखो केमरे में इतना आपको पता चलनी पाएगा क्योंकि के प्रोजेक्टर का सबसे इंपोर्टेंट पार उसका लेंप होता है जिसे अपने यहां पर लेंसे बहुते है कई बार तो इस प्रोजेक्टर के अंदर अपने को 30,000 घंटे का लेंप मिल रहा है मतलब अगर आप एक दिन में इसको 10 घंटे भी यूज करता हो ना तो यह आप के 8-9 साल चल जाना चीए शायद देखो मैंने केलकुलेशन तोड़ी ऐसे ही करी है आप बेट के अराम से केलकुलेशन कर लेना बट इसके अंदर आपने को 30,000 घंटे का लेंप मिल रहा है तो आप खूद हो सोचो कि कितने घंटे अपन इसको यूज कर सकते हैं सोरे कितने मैंने कितने साल इसको अपन यहाँ पर यूज कर सकते हैं मैंने इसके अंदर होबस लिए यहाँ पर कुछ गेम भी खेलके देखे रहते हैं फाइल टीवी को अनेट करने के बाद और गेम खेलना का एक्स्प्रेंस तो भाई मलब मैं बता नहीं सकता मलब आप खूद ही सोच तो इसका यह की सोलिशन है फाइल टीवी के अंदर जो अपने को एक्स्टेंटर मिलता है ने एच्टिमाई का उसके थूर इसको उपर की तरह प्रग देना तैकि जो गरम हवा है न वो अपने सीधरास से निकल सके है वो फाइल टीवी को टेस्ट नहीं करें नहीं तो बाई इंटरनेट अपने इसके थूर यूज़ कर सकते हैं और इंटरनेट के जरी अपन ओलनाइन मूवी, सॉंग या ट्रेलर या भी जो भी आप देखते हैं वो अपन देख सकते हैं वाइफाइ के थूर यह वाइफाइ इसके अंदर अपने को मिल रहे है 2.4 GHz का इसके लावा अपने मूबाइल के अंदर जो भी देखोगे ना मान के चोल आपके पास फेमिली की फोटो से कई घूमने गये हो आपने फेमिली की फोटो लिये हो और फेमिली के साथ बेटके अगर आप उसको इंज्वी करना चातो ना तो यह मूबाइल से डिर्क्ली कनेक्ट भी हो चालीस इंची का मिनिममम प्रोजेक्शन साइज है और इसको अपने एक सो चालीस इंची तक भी यहाँ पर यूज कर सकते है भाई मेरे पात जो वह लेना वह एक सो चालीस इंची से भी बढ़िये और उसके इसको यूज करके देखा भाई और बाई सच बताराओ एक तरफ कोई भी मूवी देखते है ना तो आपर यहाँ पर 1080 पी का हाइस्ट इसलिशन का सबोर्ड भी मिल सकता है तो जिससे जो यहाँ पर किलेल्टी आती ना वह बहुत ज़्यदा इन्नस हो जाती है और कलर भी अपने को पंची नहीं मिलते है और गाईस यह जो अपना प्रोजे दे रहा हो वहाँ पर जाके एक बाट चेकाड कर लेना तो डिफिनेटली यह रिकमेंटेट है क्योंकि यह खूद मुझे पसंद आया तो आप इसको बाइक कर सकते हो डिस्क्रेशन के लिंक में जाके वीडियो किसी लगी मुझे कमेंट करके बताना और अकर आप यहाँ पर झाल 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 झाल